Ex serviceman channel को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नई से नई इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, हमारी सेकंड video में आप लोगों का स्वागत है और हमारे Ex Service Man चैनल में भी आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि पहले मैंने आपको आपसे वादा किया था कि जो मेरी दूसरी video आएगी वो सबके हित में आएगी और आज जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ वो आपके बहुत काम आएगी। तो अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और इस video को अगर अच्छी लगे तो दूसरे लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेशन जो है वो पास होती रहे। तो आइए जानते हैं कि आज की स्कीम कौन सी है जिसके बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ। दोस्तों, एक आ, स्कीम आई थी और जो अभी भी चल रही है, allotment of Mother Dairy milk booths and fruit and vegetable Safal shops. दोस्तों, जो हमारे Fauji bhai हैं रिटायर्ड, उनके लिए हमारी जो गवर्नमेंट है उसने mother dairy mother dairy milk booth, यानी जो डेयरी होती है, आपने दिल्ली एनसीआर में देखी होंगी mother dairy के जो बूथ होते हैं जहाँ पे दूध दूध, दही, पनीर, दूध से बनी हुई जो भी चीज़ें होती हैं सब मिलती हैं वहाँ पे। वो उसका अलॉटमेंट होता है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है ऑलमोस्ट। कुछ एक नॉमिनल से सिक्योरिटी अमाउंट आपको देना पड़ता है, ठीक है। वो सिक्योरिटी अमाउंट आप देते हैं और जब आप इस काम को बंद करते हैं तब आपको सिक्योरिटी वापस मिल जाती है। तो ये सिर्फ फ़ौजी भाइयों के लिए है, ठीक है। फ़ौजी भाई इसको अब ले सकते हैं। पहला है mother dairy मिल्क बूथ, दूसरा है फ्रूट एंड वेजिटेबल। आपने ये जो आ, safal मटर के बूथ भी देखे होंगे, तो ये दूसरा ये होता है safal मटर वाला। तो ये दो चीज़ें मैं आप आज आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। आगे जानते हैं कि इस आ, ये जो अलॉटमेंट होता है ये किस एलिजिबिलिटी पे और इसका प्रोसीजर क्या होता है, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, जो इसका एलिजिबिलिटी है और इसके जो फीचर्स हैं उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। पहले Mother Dairy India Private Limited is providing ready built and fully equipped milk shops booths to the ex-servicemen, JCOs and ORS. Means जो mother dairy private limited है वो ऑलरेडी uh, जो बने हुए जो मिल्क बूथ, मतलब बने बनाए milk milk booth booth provide कर रही है, मिल्क शॉप प्रोवाइड कर रही है एक्स सर्विसमैन को। तो कौन कौन इसको ले सकता है? जेसीओज ले सकते हैं और ओआरएस ले सकते हैं अदर से, ठीक है। और जो safal है फ्रूट एंड वेजिटेबल की जो शॉप होती हैं वो भी Ex Service Man उसको ले सकते हैं और उनके जो डिपेंडेंट हैं वो भी इस चीज़ को ले सकते हैं। सपोज़ अगर कोई Ex Service Man है और उनका बेटा या बेटी <clears throat> अपने पापा के नाम से अगर वो बूथ चलाना चाहे तो वो चला सकता है। ये लेकिन ये जो स्कीम है ये सिर्फ दिल्ली एनसीआर में ही कामयाब है। दिल्ली एनसीआर, गुड़गांव, गाज़ियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा और फरीदाबाद, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि ए सिक्योरिटी डिपॉजिट जो कि रिफंडेबल होता है, ठीक है, जब आप टर्मिनेट करते हैं इसको तो वो रिफंड रिफंड हो जाता है। एक लाख रुपए का सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको जमाना करता है, जमा कराना पड़ता है mother dairy को, ठीक है। जैसे आपका सिलेक्शन होता है आप एक लाख रुपए जमा कराएंगे और आपको बूथ मिल जाता है। और while a working capital of fifty thousand for operation will be required, means operations मतलब जो, जो सामान मिलेगा वो पचास हज़ार रुपये का सामान आपको एक आपके पास होना, पचास हज़ार रुपये आपके पास होना चाहिए तो आप, ताकि आप सामान खरीद सकें, उससे ऑपरेशन आपका चला सकें। The selected concessionary undergoes a free training for two weeks with Mother Dairy prior to allotment of booth shops. तो दोस्तों देखिए कितनी अच्छी स्कीम है, वो आपको अलॉटमेंट दे रही है, दूसरा आपको ट्रेनिंग भी दे रही है, ठीक है। दो हफ्ते की ट्रेनिंग आपको free of cost Mother Dairy से और safal से मिलेगी। Remuneration up to nine percent for the sales of fruits and vegetable and three percent for dals, while in the case of milk booths the assured income is rupees eleven thousand. तो दोस्तों देखिए, जब safal मटर से कोई आ, safal मटर और जो ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की जब आप शॉप लगाते हैं तो इसका जो नाइन परसेंट है वो आपको कमीशन मिलता है। जितने भी आप सेल करते हैं उसका नाइन परसेंट आपको फ्रूट से मिलेगा और शॉप से मिले, वेजिटेबल safal शॉप से मिलेगा, और जो दाल वगैरह आप बेचेंगे तो थ्री परसेंट मिलेगा आपको। लेकिन जो मिल्क बूथ अगर आप लगाएंगे mother dairy का तो उसमें आपको ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे, या फिर आप कमीशन ले सकते हैं थर्टी टू थर्टी फाइव पैसा पर वन लीटर सेल। तो जितना आप सेल करेंगे उतना आप ज़्यादा गेन करेंगे, ठीक है। One litre of sale revise from time to time, और ये बदलते रहते हैं। And five percent for other dairy products whichever is more. तीन पर तीस या पैंतीस पैसा पर वन लीटर <clears throat> पर one litre sale of milk, मतलब दूध बेचेंगे तो एक लीटर पे आपको तीस से पैंतीस पैसा मिलेगा। और कोई और चीज़ बेचते हैं, कोई भी डेयरी प्रोडक्ट लाइक पनीर बेच दिया आपने, आइसक्रीम बेच दी या दही बेच दी, तो उस पर आपको पाँच परसेंट मिलता है। तो ये इसके फीचर थे। अब आइए जानते हैं एलिजिबिलिटी क्या क्या है, कौन इसको ले सकता है। तो पहले हम बात करेंगे मिल्क बूथ की। तो मिल्क बूथ में कौन इसको ले सकता है, रैंक क्या होना चाहिए? नायक अप टू जेसीओज, ठीक है, नायक से लेके और जे सी ओस तक आप इसको ले सकते हैं, और ऐसे ही नेवी और एयरफोर्स में भी ये लागू होता है। ठीक है, दूसरा एज क्या होनी चाहिए, पचास साल से कम होनी चाहिए Ex Service Man की एज। अगर आप मिल्क बूथ ले रहे हैं तो पचास साल से कम होना चाहिए। तीसरा एजुकेशन क्या होनी चाहिए, टेंथ पास और डिफेंस आर्मी सर्टिफाइड। ठीक है, करेक्टर अच्छा होना चाहिए, करेक्टर सर्टिफिकेट जो मिलता है हमें उसके हिसाब से। मेडिकल कैटेगरी आई बी मीन्स सब कुछ ओके होना चाहिए। Service not less than ten years except battle casualty, दस साल से कम नहीं होनी चाहिए service. Registration within six year after retirement, इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो भी आपको रिटायर होने के छः साल के अंदर अंदर कराना पड़ेगा, तभी आप इसको ले पाएंगे। Financial status capable to provide security deposit of rupees one lakh and fifty thousand for product inventory. Financial status उसका ऐसा होना चाहिए कि उसके पास डेढ़ लाख रुपए हों, ताकि वो एक सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करा सके और पचास हज़ार रुपये से अपना डेली बिजनेस चला सके। ठीक है, अब आइए बात करते हैं safal fruit and vegetable booth की। तो इस केस में क्या होता है, रैंक होना चाहिए नायक से जेसीओज, जैसे कि पहले वाले में था, लेकिन इसमें एज का फ़र्क आ गया है। एज इसमें अट्ठावन साल तक Ex Service Man ले सकता है अगर, लेकिन ये डिपेंडेंट भी इसका ले सकता है। safal जो बूथ होता है उसको डिपेंडेंट भी चला सकते हैं, और उसकी एज होनी चाहिए अठारह से पैंतीस, पैंतीस साल के बाद नहीं मिलेगा ये। एजुकेशन की बात करेंगे तो tenth pass, defence army certified, dependent son भी टेंथ पास होना चाहिए, करेक्टर भी सही होना चाहिए। ठीक है, बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम रहेंगी। रजिस्ट्रेशन का कोई बार नहीं है, कभी भी आप इसको ख़रीद सकते हैं। और इसमें भी सिक्योरिटी डिपॉजिट सेम रहेगा, एक लाख और पचास हज़ार फॉर प्रोडक्ट इन्वेंट्री। अब आगे हम बात करेंगे प्रोसीजर। प्रोसीजर क्या होगा? तो दोस्तों, जो एलिजिबल Ex Service Man है वो क्या करेंगे, उनको एक एप्लीकेशन सबमिट करानी होगी। ठीक है, एक एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कराना पड़ेगा और एक फ़ोटो लगा के, और जो डॉक्यूमेंट्स जो मैं आपको बताऊंगा वो डॉक्यूमेंट्स आपको इसके साथ लगाने पड़ेंगे।
Applicants of Mother Dairy Milk who have not been selected even after three chances of interview have the option to register afresh in Safal Fruit and Vegetable Scheme provided the stipulated eligibility criteria is met. Means अगर कोई Ex Service Man है इसमें सेलेक्ट नहीं होता है, उसको बूथ नहीं मिलता है मिल्क वाला, तो वो एक फ्रेश सफल और सफल फ्रूट और वेजिटेबल के लिए अप्लाई कर सकता है। तो इसके लिए चाहिए क्या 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 डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिएंगे? डॉक्यूमेंट्स में इसको चाहिएगा हमें फोटोकॉपी ऑफ डिस्चार्ज बुक, ठीक है, photocopy of PPO, photocopy of ex serviceman या widow I ID card, identity card, और चौथा है photocopy of dependent certificate issued by जिला सैनिक बोर्ड। इन केस अगर आपका बेटा ये बूथ लेना चाह रहा है तो उस केस में आपको जिला सैनिक बोर्ड से अपना डिपेंडेंट सर्टिफिकेट देना पड़ेगा निकलवा के, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं डी जी आर इंडिया की वेबसाइट से, जो यहाँ पे दी हुई है W W W dot D G R India dot com. तो दोस्तों ये था आज का हमारा video, आशा करता हूँ कि पसंद आया होगा। Thanks for watching ex serviceman, ठीक है। तो please like, subscribe and share for more updates. दोस्तों आप इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आप तक हमारी इन्फॉर्मेशन पहुँचेंगी नहीं, ठीक है। और शेयर ज़रूर करिए ताकि आपके अलावा आपके जितने भी सर्कल में Fauji bhai हैं, रिश्तेदार हैं, उन तक भी ये अपडेट्स पहुंचती रहें, ठीक है दोस्तों। जय हिंद, जय माता दी, जय भारत माता की, इनकलाब जिंदाबाद।